नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। किसान आंदोलन देश में चल रहा है, उसको लेकर कई सवाल भी उठ रहे हैं। दरअसल सवाल जिस तरीके से उठ रहे हैं वो ये कि इसमें खालिस्तानी घुस आए हैं, लेकिन उसको लेकर दो अलग-अलग गुटों में लोग बढ़ चुके हैं। लेकिन अब आपको बता दें उसके सबूत भी सामने हैं। एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है जिसमें एक सिख समुदाय के एक व्यक्ति प्रधानमंत्री narendra modi को तो गाली देता नजर आ रहा है, लेकिन वहीं इमरान खान जो कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ रहा है। और इसी पूरे मामले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़े हैं राजनीतिक विश्लेषक पवन त्यागी जी। पवन त्यागी जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है। पवन त्यागी जी, लगातार ये सवाल उठ रहे थे कि किसान आंदोलन जिस तरफ मुड़ रहा है उसमें अब देशद्रोही घुसाए हैं और खालिस्तानी, अ, गैंग के लोग घुसाए हैं, जिसको लेकर तमाम लोग आपस में उल-, उलझते नजर आ रहे थे, लेकिन अब तो उसके सबूत सामने हैं। जिस तरीके से ये व्यक्ति, अ, प्रधानमंत्री narendra modi के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहा है।
देखिए, ये किसान आंदोलन Punjab से शुरू हुआ और सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि इस जो कृषि बिल का जो ये लोग विरोध कर रहे हैं, उसमें कृषि बिल में किसी भी किसान के विरुद्ध ये है ही नहीं। बिल्कुल एक तरह से नकली एक आंदोलन खड़ा किया गया है। जैसे सीएए के विरोध में कोई सीएए के अंदर ऐसा कोई भी नियम नहीं है कि जो भारत के मुस्लिम हैं, अल्पसंख्यक हैं, उनको यहां से बाहर भगाया जाएगा। लेकिन कम्युनिस्टों के द्वारा और Congress के द्वारा ये बात फैलाई गई कि अगर ये सीएए लागू हुआ तो भारत के जो मुसलमान हैं उनको यहां से बाहर भगाने की योजना है, और फिर एक आंदोलन खड़ा कर दिया। ठीक इसी तरह झूठ बोलकर झूठ के आधार पर यह आंदोलन खड़ा किया जा रहा है और यह आंदोलन के पीछे इस बार फिर पाकिस्तान है। और पाकिस्तान, पाकिस्तान की मंशा है कि जो खालिस्तानी, अ, आंदोलन है, वो जो आतंकवाद भारत में कभी उसने फैलाया था इंदिरा गांधी के समय में, आज वो उसको दोबारा से लॉन्च करना चाहता है, क्योंकि अब ये हो गया है कि जो पाकिस्तान के मुसलमान, पाकिस्तान के जो आतंकवादी उधर से आते हैं पाकिस्तान से, उनको हमारी सेना तुरंत मार गिराती है। वो अब पीछे से वार करना चाहता है और इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए उसने किसानों का सहारा लिया है। पहले जब भी हमने इसके बारे में बोला, आवाज उठाई, मीडिया ने बोला, तो आंदोलन में जो किसान के रूप में भेष में बैठे हैं वो लोग नाराज हो जाया करते थे। नहीं साहब, आप हम किसानों पे कैसा आरोप लगा रहे हो, हम तो किसान हैं, हमारा खालिस्तानी मूवमेंट से कोई लेना देना नहीं है, आप हमें आतंकवादी बता रहे हो। और तरह तरह की फेक वीडियोस बनाई गई जिसमें एक सरदार जी थे, वो गायक है पाकिस्तान Punjab के, और वो बता रहे अपने को मिलिट्री के, और वो कह रहे साहब मैं जब सेना चीन के बॉर्डर पे था तब तो मैं देशभक्त था, आज मैं किसान आंदोलन में हूं तो मुझे आप आतंकवादी खालिस्तानी बता रहे हो।
ऐसे फेक वीडियोस बताए गए तो लोग भी ये कह रहे थे कि हाँ भाई इसमें किसान तो हैं, तुम इनको आतंकवादी क्यों कह रहे हो, और इस तरह से प्रचारित किया गया। किसी को आतंकवादी नहीं बता रहे, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि यदि वो किसान हैं तो अपनी मांग शांतिपूर्वक तरीके से करते, जो नहीं किया गया है। पहले ही दिन से उनकी अराजकता फैलाने का मंसूबे थे और Delhi में वो रामलीला मैदान या तो वो कह रहे थे कि जंतर मंतर पे जाना है, जिससे कि पूरी Delhi की व्यवस्था को खराब किया जा सके। और आज वो बॉर्डर पे बैठे हैं, लगभग 40 दिन हो गए वो Delhi के जिन बॉर्डरों पे बैठे हैं उनकी वजह से लाखों लोगों को नुकसान हो रहा है, परेशानियां हो रही हैं, सवारी नहीं जा पा रही हैं, बसें नहीं चल रही हैं, उद्योग धंधे चौपट होते जा रहे हैं। और आपको बताऊं सबसे बड़ी बात कि कोरोना भी फैल रहा है और वहां साजिश पे साजिश हो रही है। उन साजिशों में जो वीडियो सामने आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को कह रहे हैं कि पाकिस्तान का प्रधानमंत्री तो बिल्कुल सच्चा आदमी है और वो वर्ल्ड कप जीत के लाया, अपनी मेहनत से आगे बढ़ा, और मोदी को कह रहे हैं कि ये तो कप धोकर, झूठे कप धो के बना है। मतलब एक प्रधानमंत्री का ये अपमान करना कि अगर उन्होंने चाय बेची अपने जीवन में कभी, वो गरीबी के हालत में रहे तो उनकी गरीबी का मजाक उड़ाया जा रहा है। ये अगर देश के प्रधानमंत्री को गाली दें, ये कहें उसे जी मत कहो, उसको गाली दे रहे हैं, अपशब्द बोल रहे हैं, तो ये देशद्रोह की भाषा में आता है। और ये प्रधानमंत्री को गाली देना, उसको मारने के लिए कहना, ये देशद्रोह है। इसमें इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है और इसलिए इनके हौसले बढ़ रहे हैं। दूसरी बात आपको बताऊं, इस आंदोलन में साजिशकर्ता लोग शामिल हैं, इसमें पीएफआई का एंगल भी शामिल है। आप देखना, यदि इस आंदोलन में शामिल लोगों की ठीक से जांच होगी, आज नहीं तो कल होगी, सब सर्विलांस पे हैं, तो जब जांच होगी, जैसे सीएए के दंगे में जब Delhi जलाई गई उस समय भी यही कह रहे थे ये तो आंदोलनकारी हैं, बच्चे, औरतें, ये तो मासूम लोग हैं, शांतिपूर्वक सड़कों पे बैठे हैं अपनी बात के लिए। लेकिन आज खुलासा हो रहा है, फरवरी का लगभग सात महीने बाद, आठ महीने बाद जब खुलासा हुआ है, तो आज खुलासा हो रहा है कि पूरी योजनाबद्ध तरीके से वो Delhi को जलाने की साजिश की गई थी। एक दंगा था वो जिसकी साजिश रची गई, जिसमें डेढ़ सौ करोड़ रुपया लगभग फंडिंग हुआ। आज ये किसान आंदोलन के नाम पे ठीक उसी तर्ज पर ये कर रहे हैं। इनका कुछ कुछ वीडियो जो सामने आ रहे हैं उसमें खुलासा हो रहा है कि ये उस देश के प्रधानमंत्री की तारीफ कर रहे हैं जिस देश के प्रधानमंत्री ने हमारा एक बहुत बड़ा भूभाग देश की आज़ादी के बाद से कब्जाया हुआ है। ये पाकिस्तान वो देश है जो धर्म के आधार पर भारत का ही हिस्सा अलग हुआ, लेकिन उसके बाद से उसने लाखों हिंदुओं को कत्लेआम किया सन उन्नीस सौ सैंतालीस में। वो बता देंगे आपको कि कितनी स्त्रियों को बलात्कार किया गया, लाखों की कत्लेआम कर दिया गया, ट्रेन की ट्रेन भर के आती थी। भूल गए पाकिस्तान ने किया था वो। आज तुम पाकिस्तान के कसीदे पढ़ रहे हो और जिस ननकाना साहब की बात कर रहे हो कि इमरान खान ने तुमको दे दिया, अरे ये कहो कि वो भारत में क्यों नहीं है, वो भारत में ही होना चाहिए था। साजिश करके पाकिस्तान ने उसको कब्जा किया हुआ है। पूरा पाकिस्तान ही भारत है, भारत का हिस्सा है। उसके लेने की बात करने के बजाय एक गुरुद्वारे के लिए सड़क बना दी, उसके लिए आप कह रहे हो पाकिस्तान अच्छा है। तो मैं आपको यह नहीं कह सकता कि आप पाकिस्तान चले जाओ क्योंकि इसमें बवाल हो जाएगा, लेकिन अगर आपको पाकिस्तान इतना ही अच्छा लग रहा है तो मैं कहना चाहता हूं कि आप चले जाओ ना, फिर वहीं वहीं रहो और पहले वहां के अल्पसंख्यकों से पूछ तो लो जिनके लिए मोदी सरकार ने सीए लागू किया, उन अल्पसंख्यकों की क्या स्थिति है आज वहां। उनको उठाकर घर से बहू बेटियों को सरेआम ले जाया जाता है, सिखों के साथ भी यह काम होता है। तो आप अगर अपने धर्म के लोगों की रक्षा करने के लिए प्रण उठाए और तलवार लेकर के घूमते हो तो पाकिस्तान में जाके जो वहां अल्पसंख्यक रह रहे हैं, चाहे वो सिख हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो बौद्ध हो, जैन हो, आप जाकर रक्षा करो, तब बात करना। रही बात मोदी जी के अपशब्द और गाली देने की, ये वास्तव में इनके हौसले बढ़ रहे हैं क्योंकि इनको लगता है कोई कुछ कर तो सकता ही नहीं। ये देश में ये कमजोरी नहीं है हमारी, ये हमारी सहनशीलता है। हमारे सुरक्षा बलों को जो सामने वहां खड़े हैं इनके टेंटों के पास, उनको गाली देते हैं, ये उकसाते हैं कि ये डंडा चलाएं, ये गाली दें। अब आपको बताऊं, चिल्ला बॉर्डर है नोएडा का, केवल 50 संख्या है, लेकिन पूरी रोड बंद कर रखी है। जो पूरा हाईवे था उसमें हजारों वाहन रोज Delhi से यूपी, यूपी से Delhi जाते थे, और ये आगे जो है जोड़ता है ये जाकर जो आपका एक्सप्रेस वे है, यमुना एक्सप्रेस वे, कितने वाहन इससे यहां से आगरा मथुरा जाते थे, वो सब बंद हैं। उनको लंबा चक्कर लगा करके जाना पड़ रहा है, पब्लिक परेशान है, लेकिन इनको किसी की परेशानी से लेना देना नहीं है, क्योंकि इनका प्रण है कि हमको तो किसी तरह सरकार को बदनाम करना है, अराजकता फैलानी है। और आज करनाल के अंदर जो हुआ कि सीएम खट्टर वहां कुछ योजनाओं का लोकार्पण करने के लिए आने वाले थे, वो सीएम की जो सभा थी वो एक अलग से सभा हो रही थी जिसका कोई इन किसान आंदोलन से लेना देना नहीं है, लेकिन ये बॉर्डर पर बैठे हुए किसान, इन्होंने बाकायदा योजना बनाई कि वो जो करनाल के अंदर वो गांव में सभा होनी है, उस गांव में, कैमला गांव में होने नहीं देनी, और जाकर के वहां तोड़फोड़ करी, अराजकता करी, क्योंकि ये लोग समझ रहे हैं कि पुलिस हम पर डंडा तो चलाएगी ही नहीं, क्योंकि पुलिस को ऊपर से आदेश नहीं है। केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा हुआ है कि ये किसान के भेष में हैं, इसलिए अगर इन पे डंडा चला तो ये जो लुटियन जोन का मीडिया है ये पूरे देश में फैलाने की ताक में बैठा है।
कि किसानों के विरुद्ध है मोदी सरकार, पहले ही बदनाम कर रहे हैं और इसलिए इस बात को समझते हुए ये अराजकता फैला रहे हैं। और अंत में आपको एक बात और बताऊं, एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है। यह कहा जा रहा है कि साहब साठ आदमी मर गए इस आंदोलन में ठंड से, हमारी बात सरकार क्यों नहीं मान रही? अरे भाई, सरकार ने तो दो टूक कह दिया कि अमेंडमेंट चाहते हो तो होगा, तीनों बिल वापसी चाहते हो तो कभी नहीं होंगे। जब होंगे नहीं तो या तो घर को जाओ या अगली बात बताओ। अड़े रहोगे आप सड़कों पे, इसी तरह बैठे रहोगे, Delhi को घेर कर अराजकता करते रहोगे तो मरते हो तो फिर क्या करेगा कोई? तुम्हारे लिए मेडिकल फैसिलिटी दी हुई है, कोरोना फैला हुआ है, कोरोना की गाइडलाइन फॉलो करो, नहीं तो कोई भी मरेगा। कुछ लोग हार्ट अटैक से मरे हैं, लेकिन मैं सरकार से कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से <clears throat> कि वहां जितनी मौत हो रही है उनकी जांच कराओ एनआईए से। मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं, उसमें कई मौत ऐसी मिलेंगी वो आत्महत्या नहीं मिलेंगी, वो नेचुरल डेथ नहीं मिलेंगी, वो हत्या की गई है। वहां आपको बता रहा हूं कि जब पाकिस्तान परस्त पीएफआई के एजेंट उस भीड़ में टेंटों में मौजूद हैं तो वो जब गोली चलाकर किसी को मार सकते हैं तो गला दबा के भी मार सकते हैं, वो गला दबा के मार सकते हैं तो वो जहर भी दे सकते हैं। मेरा पक्का दावा नहीं है, लेकिन मुझे कुछ लोकल पत्रकार बताते हैं कि उन टेंटों में जो आत्महत्याएं बता रही जा रही हैं, हो सकता है खाने की चीज में मिलाकर या शराब में मिलाकर वो लोगों को जहर दे दिया जा रहा है, जिससे कि आत्महत्या बताकर इस आंदोलन को और ज्यादा भड़काया जा सके। तो जितनी डेड बॉडियां ये जा रही हैं उनका चेकिंग ठीक से करा जाए और इसकी जांच एनआईए करे, तब जाके ये खुलासे होंगे कि इनके पीछे साजिश क्या है। और ये बहुत बड़ी साजिश है। और जिस तरह के ये बदतमीज लोग हैं जो उल्टी सीधी भाषा बोल रहे हैं, जो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, उन सब लोगों के खिलाफ सख्त एक्शन लेना पड़ेगा, वरना ये इसी तरह हौसला बढ़ता रहेगा। और आज इन्होंने सीएम की रैली को रोका है, इनके छब्बीस जनवरी का गणतंत्र दिवस की जो परेड है उसमें डिस्टर्ब करने का इनका मेन उद्देश्य है। इसीलिए आपको बता दूं कि ये जो कांग्रेसी और वामपंथी दल ये सब गांव-गांव घूम रहे हैं और किसानों से आह्वान कर रहे हैं कि आप Delhi के बॉर्डर पर चलिए। छब्बीस जनवरी को डिस्टर्ब कराने का इनका मकसद है। ये इकट्ठा हो रहे हैं, प्रशासन सतर्क है लेकिन शायद बेबस है कि किसान के भेष में ये जो लोग घूम रहे हैं इन पे लाठी चलाई तो उसको ये दुरुपयोग कर सकते हैं, लेकिन एक्शन तो लेना पड़ेगा और लेना चाहिए।
जाहिर है जिस तरीके की भाषा का इस्तेमाल ये लोग कर रहे हैं, ये किसान नहीं हो सकते हैं, क्योंकि देश का किसान, दरअसल देश में किसान आंदोलन चल रहा है, ऐसे में ये भारत का मामला है और इसमें भारत और पाकिस्तान जिस तरीके से अब इन लोगों के द्वारा लाया गया है तो शक पैदा होता है कि आखिर किस तरीके से इस किसान आंदोलन को कुछ तत्वों ने, खालिस्तानी तत्व हैं या टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग हैं, देशद्रोही हैं, जो भी हैं, उन्होंने इस किसान आंदोलन आंदोलन को एक अलग दिशा में मोड़ दिया है। और अब लोग सवाल कर रहे हैं कि आखिर जो लोग ये इनसे पूछ रहे थे कि आखिर किस तरीके से वो इस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, अब उनसे सवाल पूछा जाना चाहिए या फिर नहीं। फिलहाल आपने इस पूरे मामले पर हमारे साथ बातचीत की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।